आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित भारत के कोटि कोटि जनता के हृदय सम्राट हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी, राज्यपाल गुजरात महोदय आचार्य देवव्रत जी, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी, श्री अश्विनी कुमार चौबे जी, उप मुख्यमंत्री आदरणीय श्री नितिन भाई कुमार चौबे जी, उप मुख्यमंत्री आदरणीय श्री नितिन भाई, मंचस्थ सब हमारे गुजरात के मंत्री, सांसद, AIIMS कमेटी के लोग, भाइयों और बहनों, गुजरात की साढ़े छह करोड़ की जनता की ओर से मैं प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का यह दिन गुजरात के लिए खास दिन है। आज आप गुजरात को AIIMS जैसे बड़े मेडिकल इंस्टीट्यूट का उपहार देने जा रहे हैं। इसके लिए मैं गुजरात की जनता की ओर से फिर से मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं। आपके मार्गदर्शन में आज गुजरात मेडिकल हब बनने की ओर आगे बढ़ रहा है। जब आप गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब आपने गुजरात को भारत का मेडिकल हब बनाने का जो लक्ष्य तय किया था, इसके लिए आपने कई प्रयास भी शुरू किए थे। आज आपके वो प्रयास पूरी तरह से फलीभूत हो रहे हैं। आपके द्वारा शुरू की गई मां योजना गुजरात के गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों के लिए काफी लोकप्रिय है। मां योजना और मां अमृतम वात्सल्य की लोकप्रियता को देखते हुए हमने इसमें कुछ और सुविधाएं भी बढ़ाई है, ताकि ज्यादा से ज्यादा गरीब लोगों को सुविधा प्राप्त हो। साथ ही आयुष्मान भारत और दूसरी मेडिकल सेवाएं भी गुजरात में बहुत ही अच्छे से लागू की गई है। आपके द्वारा मेडिकल क्षेत्र में किए गए सुधार के कारण गुजरात में मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में भी काफी विकास हुआ है। विशेष रूप में ये बताना चाहता हूं कि साल दो हज़ार एक में गुजरात में केवल नौ मेडिकल कॉलेज थे और मेडिकल सीटों की संख्या भी मात्र एक हज़ार के आसपास थी। वहां आज की बात करूं तो गुजरात में आज इकतीस मेडिकल कॉलेज है और मेडिकल सीटों की संख्या भी करीब छह हज़ार से ज्यादा हो गई है।
प्रधानमंत्री जी, आपकी दूरदर्शिता और परिश्रम के कारण आज एशिया की सबसे बड़ी सिविल hospital और U N Mehta Institute of Research Centres जैसे world class medical infrastructure Gujarat में मौजूद है। इतना ही नहीं, बीते कुछ सालों में हमने मेडिसिटी और एस वी पी जैसे मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को भी तैयार किया है, जिसने गुजरात की मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और मेडिकल सर्विसेज को एक नए मुकाम पर लाकर खड़ा किया है। आज गुजरात में कोविड में भी इस इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण काफी हमने कोविड के सामने संघर्ष भी किया और काफी सफलता भी उसमें हासिल की। गुजरात में आज भी बावन हजार कोविड के बेड उपलब्ध है और अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर उसमें भी किया है। आपके मार्गदर्शन और मेडिकल स्टाफ के सपोर्ट के कारण कोविड को अच्छे से कंट्रोल करने में भी सफलता पाई है। मेडिकल सेक्टर में आज गुजरात एक बड़ी उपलब्ध उपलब्धि यानी AIIMS को जोड़ने जा रहे हैं। सौ करोड़ रुपए की लागत से दो सौ एकड़ में एक विशाल जगह पर बनाया जाने वाला ये AIIMS दो साल में दो हज़ार बाईस में शुरू हो जाएगी। इससे यहाँ मेडिकल टूरिज्म भी बढ़ेगा, साथ साथ नई रोजगार भी, उसको भी अवसर उसमें से पैदा होगा। गुजरात में AIIMS की स्थापना पूरे राज्य के लिए गौरव की बात है। मुझे पूरा विश्वास है कि गुजरात को मेडिकल हब बनाने के लिए जिस संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं, उसमें AIIMS इंस्टीट्यूट एक मील का पत्थर साबित होगी। साथ ही मुझे यह भी विश्वास है कि आपके मार्गदर्शन में गुजरात को मेडिकल हब बनाने का लक्ष्य को भी जल्दी से पूरा करेंगे। आपका मैं आभार प्रकट करता हूं। जय हिंद, जय जय गरवी गुजरात।